अब एक चीज़ और मैम से जानना चाहेंगे कि सबसे बहुत सबसे ज़रूरी चीज़ ये होता है कि हम लोग घर में क्या खा पी रहे हैं। शहर में जो लोग रहते हैं वो लोग अपने डॉक्टर से मिल के सारा डिटेल ले लेते हैं कि कैसा खाना है, क्या खाना है। लेकिन ग्रामीण क्षेत्र में ये जागरूकता नहीं रह पाती है मैम महिलाओं को कि नाश्ता में क्या करना है, दोपहर में क्या खाना है और शाम में क्या खाना है, रात में एक ही तरह का खाना चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है।
जैसे ग्रामीण परिवेश में मेन बात तो यह है कि आप लोग ब्रेकफास्ट तो करते ही नहीं हैं फीमेल्स, क्योंकि बाकी सब काम में ब्रेकफास्ट तो स्किप हो जाता है। आफ्टर दैट जैसे सुबह का ब्रेकफास्ट नहीं किया, दोपहर के लंच तक आते आते वो भी उनका टाइम है कि एक्सटेंडेड होता जाता है पूरे दिन में, ठीक है। तो प्रेफरेंस ये रहनी चाहिए कि आप अपने एक दिन की जो शुरुआत है वो नॉर्मली जो करते हैं चाय और कॉफ़ी से, उन्हें मैं मना करना चाहूँगी कि अपने दिन की शुरुआत चाय और कॉफ़ी से ना करें। स्पेशली अगर वो ल्यूक वार्म वाटर मतलब थोड़ा गर्म पानी या फिर पानी से करें तो ज़्यादा बेनिफिशियल है।
चाय कॉफ़ी नहीं पीना चाहिए महिलाओं को।
चाय कॉफ़ी से दिन की शुरुआत नहीं करनी चाहिए, अगर आप पानी से करेंगे तो ज़्यादा बेटर।
सुबह सुबह जो उठ के चाय पी लेती है वो सही नहीं है,
नहीं नहीं, वो बिल्कुल सही नहीं है, वो गैस्ट्राइटिस भी कोच जैसे करता है, ठीक
हार्म करता है कहीं ना कहीं सुबह में।
है, बिल्कुल करता है। दिन के स्टार्ट में तो करनी ही नहीं चाहिए। या जैसे फीमेल्स हैं ग्रामीण परिवेश में क्या करती हैं कि सुबह से जब बिजी रहती हैं, ब्रेकफास्ट नहीं करती हैं, तो जैसे सुबह तो स्टार्टअप में तो चाय पीती ही हैं, उसके बाद भी कंटिन्यू दो तीन बार पी ही लेती हैं, और चाय पीने से भूख भी कम लगेगी तो फिर उनका ब्रेकफास्ट ऑलरेडी स्किप हो जाता है।
सबसे ज़रूरी चीज़ जो अभी मैम जितना चीज़ बताई, ये हर एक घर में है कि महिला लोग चाय पीती हैं और थोड़ा बहुत नहीं पीती है, बहुत ज़्यादा पीती है, मात्रा से भी बहुत ज़्यादा पीती है। इसको आप रोक लीजिए अगर स्वस्थ रहना नहीं तो हॉस्पिटल का चक्कर लगाते रहिएगा। अच्छा, तो कैसे सुबह से स्टार्ट करेंगे?
जैसे सुबह का स्टार्ट आपने पानी से कर लिया है, उसके बाद आपको एक हेल्दी ब्रेकफास्ट चाहिए। जैसे आप जैसे ही बाकी को ब्रेकफास्ट करवा रही हैं, गांव में जैसे आपके कुछ नहीं मिल रहा है, इवन आप फ्रूट्स पे ज़्यादा खर्चा नहीं कर सकती, सैलेड पे नहीं कर सकते, तो जैसे अपन चने रात को भिगो के छोड़ सकते हैं, उन्हें फ्राई करके खा सकते हैं। अगर ऐसे भी खाते हैं तो अंकुरित चने अच्छे हैं, उनका नाश्ता कर सकते हैं, या उपमा जैसे खा सकते हैं, जो भी हेल्दी फूड है वो खा सकते हैं। या जैसे फ्रूट्स कोई खा सकता है, अफोर्ड कर सकता है तो फ्रूट और सैलेड खा सकता है। मतलब सुबह का ब्रेकफास्ट आप हैवी भी लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद कंटिन्यूटी में जैसे दोपहर का खाना है, उसमें आप चपाती, यहाँ पे जैसे राइस है तो थोड़ा राइस, दाल हुआ जैसे, उसमें आपके सारे कंपोनेंट इन्वॉल्व हो जाएंगे, कार्ब भी हो जाएगा, प्रोटीन भी हो जाएगा। फिर आपको रात का जो खाना है वो लाइट लेना है, एकदम लाइट लेना है, क्योंकि रात को अपन रेस्ट करते हैं। सुबह जैसे अपने ब्रेकफास्ट हैवी भी कर लिया, पूरे दिन अपन एक्टिविटी में रहते हैं तो वो खाना अपना डाइजेस्ट हो जाएगा। आफ्टर मिड नून भी अपन थोड़ा एक्टिव रहते हैं तो वो खाना भी डाइजेस्ट हो जाता है। अगर अपने रात में हैवी खाना खा लिया है, पूरी रात अपन कुछ करेंगे नहीं तो फिर इनडाइजेशन होगा और गैस बनने की दिक्कत होगी।
वही धीरे धीरे बीमार कर दे।
बिल्कुल, वही धीरे धीरे बीमार करता रहेगा।
जैसे ही पेट में प्रॉब्लम हुआ तो बहुत सारा प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाता
जी जी, पेट में जैसे प्रॉब्लम स्टार्ट होगा तो फिर धीरे धीरे वो पूरी बॉडी में जनरेट करेगा, बाकी बीमारियां भी उससे हो जाएंगी।
है। जैसे मैम यहाँ पे आप हॉस्पिटल में रहती है, टाइम देती है, इलाज करती है, तो घरेलू महिलाएं जो आती हैं आपके पास, जनरली कौन सा समस्या उनको ज़्यादा रहता है?
जनरली देखिए जो प्रेग्नेंट फीमेल है या नॉन प्रेग्नेंट भी है, तो जैसे सफ़ेद पानी की समस्या हुई, ठीक है, डायबिटीज़ जैसे मरीज फीमेल्स को हुआ, थायराइड की जैसे समस्या हुई, या मोटापे से बहुत लेडीज़ परेशान हैं, मोटापा भी काफ़ी में है, स्ट्रेस लेने की वजह से उनको एंजाइटी भी काफ़ी पेशेंट्स को है, या हेडेक जैसे आप बोल सकते हैं, क्योंकि उनको एग्जैक्ट कोज नहीं पता कि हेडेक का रीज़न क्या है। इसके अलावा जैसे हाइपरटेंशन की पेशेंट भी काफ़ी आती हैं, और जो फीमेल अपना खुद का ध्यान नहीं रखती हैं तो एक प्राइम वो है कि एनीमिया का जो शेड्यूल भी अपन ने गवर्नमेंट ने चला रखा है आयरन टेबलेट्स, क्योंकि फीमेल्स अपना जो भी फूड है उसमें आयरन कंपोनेंट यूज़ नहीं करती हैं, इसलिए उनकी बॉडी में नेचुरली आयरन कम होने से एनीमिया कोज करता है। इसीलिए जैसे आपने ये जो गवर्नमेंट अपने हॉस्पिटल्स हैं उन्होंने आयरन सप्लीमेंट्स की टेबलेट भी स्टार्ट कर रखी हैं।
तो जितना चीज़ आप बताए खान पान से जुड़ा हुआ चीज़ और तीन मंत्र जो आप तीन चीज़ जो आप बताए शुरू में कि वो अपनाने के बाद इन सभी बीमारियों से बचा जा सकता
बिल्कुल एक हद तक आप बच सकते हैं।
एक हद तक बच सकता चांस कम हो जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। अगर हेल्दी लाइफ स्टाइल होगी तो आप बीमारी से बच सकते हैं, और बीमारी को दूर करने से बेटर ऑप्शन है कि शायद बीमारी से पहले ही बचा जाए।
अच्छा, जो बच्चा स्कूल जाता है, माता लोग उनको टिफ़िन में लंच देती है बंद करके, तो उसमें ऐसा क्या चीज़ दिया जाए कि चार पाँच घंटा बंद रहने के बाद भी वो हेल्दी रहे और बच्चा को भी जो है सो पूरा सूट करे सके।
देखिए, बच्चों के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले तो बच्चों को खाने में इंटरेस्टिंग लगे। तो एक चीज़ तो यह है कि उनका जो भी टिफ़िन है वो कंटिन्यूटी में एक रोटेशन से चेंज होता रहना चाहिए। डेली उनको अपन एक ही चीज़ देंगे तो वो खुद भी बोर हो जाएंगे। दूसरी चीज़, टिफ़िन में अपन वो सारी चीज़ें इंक्लूड करनी चाहिए जिसमें खाने की सारी चीज़ें हो जाएँ, क्योंकि बच्चे का पूरा दिन तो स्कूल में ही निकल जाता है। तो अपन जैसे फ्रूट्स भी उसमें शामिल करें, ग्रीन वेजिटेबल्स भी कर सकते हैं, जैसे पराठे डाल के भी दे सकते हैं। वो बच्चे की विश के अकॉर्डिंग है कि उसे क्या अच्छा लगता है। जैसे अपन कोई ऐसी चीज़ डाल देंगे उसकी इच्छा ही नहीं करेगी तो वो खाएगा ही नहीं।
अच्छा मैम, एक लास्ट सवाल ये है कि जनरली क्या होता है कि एक रूम में आजकल आ गया है एलईडी टीवी, साइज़ बड़ा बड़ा रहता है, पहले टीवी का साइज़ छोटा रहता है, लोग दीवार में लगाती हैं, बगल में पलंग रहता है, बहुत नज़दीक से महिला लोग टीवी देखती है बहुत देर तक।
बिल्कुल, उससे आई साइट ख़राब हो ही रही है। आई साइट पे बहुत ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट है। कुछ लोग क्या करते हैं कि रूम की लाइट ऑफ करके भी टीवी या मोबाइल की स्क्रीन देखते हैं, उससे बहुत बड़ा नेगेटिव इफेक्ट अपनी आईज़ पे आता है, जिसके बहुत सारे पेशेंट आपके मोतियाबिंद के हुए ये देखने में आ ही रहे हैं, या सबकी जैसे आप देखेंगे कम एज में भी बच्चों को स्पेक्स यूज़ करना पड़ रहा है। तो जहाँ तक हो अगर आप टीवी देख रहे हैं तो एक उसका शेड्यूल हो जाए कि मिनिमम टाइम देखना है, और रूम की लाइट जैसे ऑन रहेगी तो शायद जो टीवी की जो फ्लैशबैक की लाइट है वो आपके आँखों पे कम पड़ेगी।
और छोटा छोटा बच्चा देखते हैं, दो तीन साल का होता है, स्मार्टफोन में यूट्यूब किड्स वाला वीडियो देखते रहता है बहुत देर तक,
बिल्कुल, वो भी नुकसानदायक है। जी जी,
बहुत हार्म करेगा बच्चा।
बिल्कुल करेगा। देखिए, उनका शेड्यूल डिस्टर्ब हो रहा है। अभी जैसे बच्चों की ऑनलाइन क्लास है तो ऑनलाइन क्लास के बहाने चार चार पाँच पाँच घंटे फ़ोन लिए बैठे रहते हैं। मोबाइल की लाइट बंद कर, सॉरी रूम की लाइट बंद करके जैसे वो अपना मोबाइल देखते रहते हैं। कुछ पेरेंट्स ऐसे हैं जो अनएजुकेटेड हैं, उन्हें पता ही नहीं है कि क्लास चल रही है कि नहीं चल रही है, तो अपना फ़ोन में अपने पीछे से क्या कर रहे हैं अपन को पता, गार्जियंस को पता नहीं चलता है।
बहुत देर तक अगर बच्चा फ़ोन देखेगा तो क्या होगा इफेक्ट?
बिल्कुल देखिए, बहुत देर तक फ़ोन देखेगा तो फ़ोन की लाइट सीधा सीधा आपकी आइज़ को इफ़ेक्ट करेगा ही। कहीं ना कहीं बच्चा कुछ भी गलत या चीज़ें देखता है, जैसे कोई हिंसा वाली जो मूवीज़ देखते हैं कुछ बच्चे, तो उनसे उनमें जो हिंसात्मक मेंटेलिटी उनकी है वो क्रिएट हो रही है। उसी वजह से कुछ बच्चे जैसे गेम की लत में पड़े हैं तो गेम खेलते रहते हैं, आपका टाइम पे खाना भी नहीं खाएंगे, इवन उनका पूरा शेड्यूल उससे डिस्टर्ब है। और जैसे आप देखेंगे कि मानसिक तनाव भी बच्चों में बढ़ रहा है कि वो कंटिन्यूअसली फ़ोन के उसके लगे हुए हैं। तो।
ये बहुत ज़रूरी बात है कि जनरली बच्चा जो है आजकल स्मार्टफोन लेकर के लगा हुआ रहता है। गार्जियन भी सोचते हैं चलो स्मार्टफोन देख रहा है मेरा, हमको डिस्टर्ब नहीं कर रहा है। इससे दो चीज़ तो सबसे बड़ी नुकसान मैम बताई कि एक तो आँख खराब होगा बच्चा का, दूसरा बहुत सारा कंटेंट ऐसा फ़ोन में आता है जो मेंटली तो जो है सो बच्चा को हरास कर सकता है, उससे दिक्कत हो सकता है। ये बहुत बड़ी बात थी।